नमस्कार साथियों, मैं मनीष भारती Sanskriti PCS प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत करता हूं। साथियों, जैसा कि आप जानते हैं, bihar प्रारंभिक परीक्षा को ध्यान में रखते हुए हम लोग पिछले एक वर्ष के current affairs का लगातार रिवीजन कर रहे हैं। आज लेक्चर नंबर 92 तक पहुंच चुके हैं। प्रत्येक दिन हम लोग क्या करते हैं, 10 टॉपिक के साथ 10 क्वेश्चन लाते हैं current affairs का, आधे घंटे में आपका ये तैयार हो जाता है। अब हम लोग टॉपिक वाइज चीजें कर रहे हैं। आखिरी कुछ दिनों में सूचकांक आधारित प्रश्न जो है आज हम लोग करने वाले हैं। महत्वपूर्ण सूचकांक होता है, जैसे कि मान लीजिए गुड गवर्नेंस को लेकर के बातें करते हैं। सूचकांक में हम रिपोर्ट भी देखेंगे, जैसे कि मान लीजिए विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 क्या कहता है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स क्या कहता है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक क्या कहता है, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक क्या कहता है। मतलब तमाम तरह के चीजें जो है इस पर हम चर्चा करने वाले हैं। तो ऐसे कुछ टॉपिक अभी आएगा, मान के चलिएगा कि इसी में से एक क्वेश्चन आपको लग जाएगा, 150 में से ऐसे एक क्वेश्चन रह सकता है। अब चलते हैं, आप लोगों को जो एक प्रश्न मैं दिया करता हूं प्रत्येक दिन, उस प्रश्न को सबसे पहले देख लीजिए। सबसे पहले देखिए यहाँ पैटर्न को लेकर के, पैटर्न जो है नए तरीके का है जो बीपीएससी अब पूछता है, जिस पर जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक, प्रश्न भी सूचकांक का ही है। इसके संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है, क्या है सबसे पहले तो इसको देख लीजिए। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक के विषय में सबसे पहले जो है आपके पास जानकारी होना चाहिए। अब इसके आधार पर कहा गया है आपसे कि सही उत्तर का चयन कीजिए। यहां आप देखना है, ये German Watch, New Climate Institute और क्लाइमेट एक्शन नेटवर्क इंटरनेशनल द्वारा प्रकाशित किया जाता है। हाँ या ना, ये देखना है आपको। यह इंडेक्स 2005 से प्रत्येक वर्ष जारी किया जा रहा है। ये दो स्टेटमेंट आपके सामने है, ध्यान रहे कि दोनों में से जो भी सही हो, सही उत्तर यहां पर है तो सही उत्तर पूछा गया है, तो जो भी सही हो उसके आधार पर चार विकल्प तैयार किया गया है। जो भी विकल्प सही हो उसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। ठीक है, प्रत्येक दिन आप लोग देते भी हैं, मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप लोग की तैयारी बहुत अच्छी से चल रही है, अच्छे से अध्ययन अध्यापन कर रहे हैं। आज भी जवाब दीजिए, देखते हैं आज कितने लोग जवाब दे पाते हैं। न्यू पैटर्न पे है थोड़ा सा और आप पढ़िए इसको लेकर के तो जवाब मिल जाएगा। चलिए अब पहले टॉपिक पर चलें, पहले प्रश्न के साथ। पहला प्रश्न क्या कहता है, गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2024, ध्यान देते रहना है, गुड गवर्नेंस इंडेक्स 2024 को लेकर के बातें करता है। ठीक है, और पूछता है आपसे कि भारत का कौन सा स्थान है। ठीक है, भारत का स्थान इसमें से देखिए, तो इसके विषय में कुछ चीजें सबसे पहले समझ लीजिए। गुड गवर्नेंस इंडेक्स जो है विभिन्न चीजों पर आधारित होता है, है ना, कि जैसे मान लीजिए पॉलिटिक्स की क्या स्थिति है, करप्शन की क्या सिचुएशन है, जुडिशियरी की क्या सिचुएशन है, पब्लिक रिलेशन को लेकर के पूछता है, इन्वायरमेंट को लेकर के पूछता है, तमाम तरह की चीजों को फैक्टर को इसमें शामिल किया जाता है गुड गवर्नेंस इंडेक्स में। तो इसका जो भारत का स्थान रहा है इसमें पूरी दुनिया में देखेंगे 2024 को लेकर के, तो भारत का स्थान जो रहा है वह सिक्सटी नाइन्थ रहा है। ठीक है, और एक प्रश्न आपसे यह भी पूछा जा सकता है, चूंकि आजकल स्टेटमेंट वाला आने लगा है, तो 2024 में 2024 में अगर उनहत्तरवां रहा है तो आपसे यह पूछा जा सकता है कि जनाब आप हमें यह बता दीजिए कि 2023 में भारत का स्थान क्या था। तो ध्यान दीजिएगा, यह भी नोट कर लीजिए कि 2023 में भारत का जो स्थान है वह इकसठवां रहा था। यानी कि बताइए कि भारत बेहतर प्रदर्शन किया है या खराब प्रदर्शन किया है? खराब प्रदर्शन किया है। ये चीजें आपसे यहां पर पूछा जाएगा। एक चीज और इसमें पूछा जाएगा कि यह इंडेक्स जो है किस संस्थान के द्वारा प्रकाशित किया जाता है। जब भी ऐसे प्रश्न आएंगे इंडेक्स का, रिपोर्ट का, तो संस्था का जरूर देखिएगा कि किसके द्वारा प्रकाशित किया जाता है। तो यह इंडेक्स जो है यह चैंडलर इंस्टीट्यूट द्वारा जारी किया जाता है और यह प्रत्येक वर्ष जारी किया जाता है। इसमें पहला स्थान जो है सिंगापुर को मिला है। किसको? सिंगापुर को। ध्यान रखिएगा, 2024 वाले की बात कर रहा हूं। और फर्स्ट पे अगर सिंगापुर रहा है तो यह भी तो पूछा जा सकता है कि भैया लास्ट में कौन रहा है। तो लास्ट में जिसको स्थान मिला है यानी कि अंतिम स्थान, उसका नाम है वेनेजुएला। क्या नाम है? वेनेजुएला। ये अंतिम पायदान पे रहने वाला गुड गवर्नेंस में इंडेक्स 2024 में ये कंट्री रहा। इतनी चीजें अगर आपको जानकारी है तो इस टॉपिक में इससे बाहर नहीं आएगा। आगे बढ़ जाए, चलिए विश्व निवेश रिपोर्ट 2024। सबसे पहले अब यहां आते हैं, विश्व निवेश रिपोर्ट के विषय में हमारे पास जानकारी होना चाहिए। 2024 निम्नलिखित में से किसके द्वारा जारी की जाती है? हमने अभी आपसे कहा कि जब भी इस तरह के रिपोर्ट इंडेक्स आए तो आपके पास यह जानकारी होना चाहिए कि किस संस्था के द्वारा जारी किया जाता है। तो देखिए यहां पर सबसे पहले समझ लीजिए कि विश्व निवेश रिपोर्ट 2024 जो है व्यापार एवं विकास पर, किस पर? व्यापार एवं विकास पर, ठीक है। संयुक्त राष्ट्र का जो सम्मेलन होता है यूएनसीटीएडी है ना, इसके द्वारा जारी किया जाता है। यानी कि पहला नंबर जो है ए विकल्प के साथ जाना है। अब इसमें एक चीज आपसे पूछ सकता है, क्योंकि भारत के नजरिए से देखें तो यह तो पूछा जा सकता है ना कि जनाब ये बता दो कि इंडिया का इसमें क्या स्थान रहा है। पूरे ग्लोबल की लेकर के चर्चा करते हैं तो भारत का स्थान जो इसमें रहा है वह फिफ्टींथ रहा है। कितना? पंद्रहवां स्थान रहा है। तो साथ ही यह भी आपसे पूछा जाएगा कि ठीक है, आपने कहा कि भारत का पंद्रहवां स्थान है, तो आप मेरे को ये बताओ कि इसमें प्रथम रैंक पर जो है पहले पायदान पर वो कौन रहा है? तो यूएसए, अमेरिका। ठीक है, इतनी चीजें आपके पास जानकारी होना चाहिए, इससे बाहर ये नहीं जाएगा। आगे बढ़े, तीसरे पर निम्नलिखित पर विचार कीजिए और फिर यहाँ पर कुछ चीजें इंडेक्स दिया गया है, सूचकांक, और फिर कहा गया है उपरोक्त में से कितनी रिपोर्ट, कितनी नंबर देखिएगा, कितनी रिपोर्ट जो है विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी की जाती है। तो ये देखना है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स की बात की गई है, वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक की बात की गई है, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक की बात की गई है। तो यहां पर आपसे पूछा गया है कि कितनी नंबर, ये नहीं कहा गया कि कौन सा, ये ये या ये, ठीक है। तो हमें जोड़ना है कि अगर दो ही है तो हम बोलेंगे केवल दो, अगर तीनों है तो हम बोलेंगे केवल तीन, क्योंकि विकल्प ऐसा ही है तो विकल्प के आधार पे हमें खेल करना पड़ेगा। अब देखिए यहां पर क्या ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है विश्व आर्थिक मंच यानी कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है ना, ये ऐसे पूछा जा सकता है, W E F world economic forum है ना, इसके द्वारा जारी किया जा सकता है। मैंने एक लेक्चर में ये सब बताया भी था आपको, तो ये सही है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स जो है वह विश्व आर्थिक मंच द्वारा ही जारी किया जा सकता है। वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक, देखिए वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक जो है यह भी विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जा सकता है या किया जाता है। तीसरा, यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक, यह भी जो है विश्व आर्थिक मंच के द्वारा जारी किया जाता है। तो कुल मिलाकर के यहाँ तीन जो इंडेक्स दिख रहा है ये तीनों ही वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के द्वारा जारी किया जाता है। इसीलिए इसका सही जवाब अगर विकल्प के आधार पर चलेंगे तो केवल तीन में आएगा। कहने का तात्पर्य है कि तीनों ही विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी किया जाता है। इतना मामला समझ में आ गया, आगे बढ़ जाएं। अब चौथा, इस तरह के जो पैटर्न है वह आने लगा है, तो यहां पर आपसे ये चीजें पूछा जा सकता है, तो थोड़ा सा ध्यान से रखिएगा। अब यहां पर क्या किया है, आपको सूची दे दिया है, जरा मिलान करेंगे हम लोग आराम से। सूची एक और सूची दो को सुमेलित कीजिए और कहा गया है कि दिए गए कोड का प्रयोग करके सही उत्तर आपको चुनना है। मामला इतना क्लियर। यहां पर क्या किया है, सूची वन में सूचकांक विभिन्न आपको डाल दिया और सूची दो में क्या किया, भारत का स्थान क्या होगा, इंडिया का रैंक विभिन्न सूची में क्या होने वाला है, ये आपके सामने परोस दिया। ठीक है, तो हम लोग इसको ढूंढेंगे। पहला क्या है, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स, और हम मान के चलते हैं कि ये 2024 का ये सारा चीज है। ओके, इतना क्लियर है। अब देखिए यहां पर यह कहा गया कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का कौन सा स्थान रहा है। अगर भारत के स्थान की चर्चा करेंगे ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में, तो भारत का स्थान एक सौ उनतीसवां आया था। उस हिसाब से देखेंगे तो इसके सामने ये है, तो क्या ये सही है? तो यह बिल्कुल सही है, है ना, हमें ज्यादा कुछ करने की आवश्यकता नहीं। वैश्विक शांति सूचकांक, इसमें भारत का स्थान जो है एक सौ सोलहवां ही रहा है और यह भी सही है, हमें मशक्कत कम करना पड़ा। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक, इसमें भारत का स्थान जो है एक सौ उनसठवां रहा है, यह भी सही हो गया। और पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक जो है भारत का स्थान इसमें एक सौ छिहत्तरवां रहा है। यानी कि ये चारों के चारों सही से मिलान किए हुए हैं, सबके सामने जो है वह सही से है। इस आधार पे अब हमें विकल्प देखना पड़ेगा, यानी कि एक का ए होना चाहिए और बी का दो होना चाहिए, सी का तीन होना चाहिए और डी का चार होना चाहिए। हमें इस तरह से कूट में चलना है। देखिए ए का दो हो गया तो ये यहीं खत्म हो गया, एक का ए है तो बी का दो होना चाहिए, बी का चार हो गया तो यही खत्म हो गया। एक का दो है तो यही खत्म हो गया, एक ही बचता है, यही सही है। जरा देख भी लेते हैं, एक का ए बी दो सी थ्री डी फोर सही है, ठीक है। तो हम डी विकल्प के साथ इसमें जाते हुए नजर आएंगे। आगे बढ़ जाए, ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में निम्नलिखित में से कौन सा देश सबसे अंतिम स्थान पर रहा था? ठीक है, ये चार विकल्प आपके सामने दिख रहा है, इस चार में से कोई एक नाम सही होगा। और यहां पर देखना है कि एक चीज हम और देखेंगे कि ये चार तो जो है है, इसमें भारत का क्या रैंक रहा, ठीक है, ये चीज भी देखेंगे। देखिए यहां पर सबसे पहले समझिए कि ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 जो जारी किया गया, इसमें जो सबसे अंतिम स्थान पर जिस देश का नाम रहा था उस देश का नाम क्या है? सूडान। ठीक है, सूडान। सी को लेकर के हम लोग चलते हैं। लेकिन मैंने क्या कहा था कि हम भारत का रैंक भी देखेंगे। तो ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2024 में भारत का जो स्थान रहा था वह एक सौ उनतीसवां रहा। ये आपसे पूछा जा सकता है, ये ध्यान रखिएगा। आगे बढ़ जाए, साइबर अपराध सूचकांक 2024 में भारत कौन से स्थान पर रहा था? इंडिया क्या जो है आपसे पूछा जा रहा है कि इंडिया का रैंकिंग क्या रहा था, किसमें? साइबर अपराध सूचकांक 2024 को लेकर के ये तमाम बातें की जा रही। देखिए इसमें जो भारत का रैंक रहा था ना 2024 में साइबर अपराध सूचकांक में, वो दसवां रहा था। तो विकल्प बी के साथ आपको जाना चाहिए। इतनी चीजें ध्यान रखना है, कुछ कुछ फैक्ट आपसे पूछा जाएगा, ये ध्यान रखिएगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है? संस्था का नाम आपसे पूछा गया है कि यह किस संस्था द्वारा जारी किया जाता है। देखिए इस संस्था का जो नाम है ना वह जर्मन वॉच है, ठीक है, यहां ध्यान रखिएगा। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक जो है वह जर्मन वॉच के द्वारा यह सूचकांक जारी किया जाता है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 इंपॉर्टेंट है ये। ग्लोबल हंगर इंडेक्स जो है इसको आप एक काम करो फाइव स्टार लगाओ। निम्नलिखित में से कितने एशियाई देशों की रैंक भारत से अच्छी है? ये अलग तरह का हो गया है ना। कितने एशियाई देशों का रैंक जो है वो भारत से बेहतर रहने की बात की गई है। देखिए इसमें एशियाई देश कहा गया है, नेपाल भी एशियाई है, चीन भी है, बांग्लादेश में उपरोक्त सभी, तो ये तीन यहां पर दिख रहा है। तो सबसे पहले क्या होगा कि हमें रैंक समझना पड़ेगा कि इन तीनों का रैंक ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में क्या रहा है, और साथ ही हमें यह भी देखना पड़ेगा कि अपने प्यारे देश इंडिया का रैंक क्या रहा है। तो सबसे पहले देख लें नेपाल, नेपाल का जो ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में जो रैंक रहा है वह अड़सठवां रहा है। तो चलिए इसको अड़सठ पर रख देते हैं। अब यहाँ पर चीन का अगर देखेंगे तो चीन को लेकर समझिए, ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2024 में कुछ देशों का रैंकिंग जो है अलग से नहीं दिया गया है, है ना। ऐसे देशों की संख्या 22 है, है ना। तो उसमें कुछ डेटा पर्याप्त नहीं रहा था, इस आधार पर यह रखा जाएगा। हालांकि चीन का जो स्थान अगर देखा जाए एक सौ बाईस में ऐसे देशों का, तो वो भारत से बेहतर दिखता है, ठीक है। बांग्लादेश की अगर चर्चा करेंगे तो बांग्लादेश अगर देखा जाए तो वह चौरासीवें स्थान पर रहा था, ठीक है। और भारत को लेकर के चर्चा करेंगे तो भारत के विषय में यह रैंकिंग कहता है कि ये 105वें नंबर पर रहा। पाकिस्तान भी एक देख लीजिए, अपना पड़ोसी है, पाकिस्तान 109वें नंबर पर रहा था। तो कुल मिलाकर के कहा गया है कि कितने एशियाई देशों की रैंक भारत से अच्छी है। भारत 105 पर है तो नेपाल हमसे बेहतर है, अड़सठ में है, और चौरासी पे है ये बांग्लादेश, दोनों भी दोनों बेहतर है। चीन जो है यहाँ पर अगर देखेंगे तो मैंने कहा कि ऐसे 22 देश का है जिसके पास डेटा को लेकर के ये चीजें हुआ था, हालांकि भारत से फिर भी यह बेहतर स्थिति में है। तो उपरोक्त तो सभी का स्थिति जो देखिएगा भारत से अच्छा है, डी विकल्प के साथ आपको जाना पड़ेगा। पाकिस्तान हमसे थोड़ा ही पीछे 109 के साथ रहा है, ठीक है। भ्रष्टाचार बोध सूचकांक 2023 में कुल कितने देश शामिल हैं, ये नौवें के साथ नौवां प्रश्न जो है, इसमें देखेंगे जो पूरे देशों की लिस्ट बताई गई है वह 180 है। अब एक बात यहां समझिए कि यह आपसे पूछा जा सकता है कि 180 देशों में इंडिया का क्या पोजीशन है, है ना। तो भारत का जो है 93rd है, है ना, तिरानवेवां नंबर जो है इंडिया का है। 180 देश यहां पर है, तो बी विकल्प के साथ आपको जाना है। इतना मामला समझ में आ गया। दसवें पर चले आप, यहां पर देखिए जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024, ठीक है, भारत किस स्थान पर रहा है, इंडिया के रैंक आपसे पूछे गए हैं कि भारत किस स्थान पर है, यह आपको बताना है। और भारत जो है वह डी में दिख रहा है, उसका स्थान सातवां स्थान पर भारत इसमें रहा है जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2024 में। इस प्रश्न का जवाब आपको कमेंट बॉक्स में लिख करके देना है। और देखिए अब बेहद कम समय आपके प्रीलिम्स का रह गया है, तो आखिरी कुछ दिनों में टॉपिक वाइज जो चीजें बता रहा हूं उसको अच्छे से रिवीजन करते चलिए ताकि आपके चीजें जो है अच्छे से एक बार समराइज हो पाए। आज के लेक्चर में इतना ही, अपना बेहद ख्याल रखिए, बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच.